Hello everyone and welcome to the channel Spick and Span Learning. Today we are reading class 6 Value Speaks chapter number 6 We Live in Deeds. We live in deeds का मतलब है हम कर्मों में जीते हैं। किसी महान व्यक्ति ने कहा है कि we live in deeds not years. इसका मतलब है कि हमारा जीवन हम कितना लंबा जीते हैं, कितने वर्षों तक जीते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर हमने अपने जीवन में क्या कर्म किए हैं वो ज़्यादा ज़रूरी है। हमारा जीवन किसी के लिए एग्जाम्पल बन सकता है कि जीवन को कैसे जिया जाता है। So before starting or reading the chapter, let's read this about the chapter. The people who lived for a few years only, but the society bowed their contribution that is far better to the ones who lived for hundred or more years, but they are unknown to the society. कुछ लोग जो अपने जीवन को कुछ ही साल के लिए जिए, लेकिन उन्होंने हमारी सोसाइटी यानी समाज में कुछ ऐसा किया जिसके लिए आज भी सोसाइटी उनके सामने अपने सर को झुकाती है, उनके कर्मों के लिए, उनके काम के लिए। वे लोग ऐसे लोगों से जो कि हंड्रेड्स या उससे भी ज़्यादा सालों तक जिंदा रहे हैं, लेकिन उनका इस सोसाइटी में कोई नामो निशान नहीं, जिन्हें लोग नहीं जानते, उनसे कहीं बेहतर है। यानी जो लोग कम जीते हैं पर अच्छा करते हैं, उनको हमारा समाज बाकियों से जो बहुत लंबे समय तक जीकर भी जिन्होंने कुछ नहीं कहा, उनसे ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं। Read the passage which tells us that we all live in deeds. तो अब हम एक चैप्टर या पैसेज रीड करने जा रहे हैं जहां हम सच में इस बात को समझेंगे कि हम सब अपने कर्मों में जीते हैं। So the chapter starts. There are a large number of people who have witnessed more than 100 springs in their life, but nobody knows about them and cares about them. बहुत सारे लोग, a large number of people, यानी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने जीवन में हंड्रेड स्प्रिंग, सौ या उससे भी ज़्यादा बसंत ऋतु देखे हैं। यहाँ पे स्प्रिंग का मतलब है कि इतने सारे वर्षों तक वो जीवित रहे।
But nobody knows about them. लेकिन उनके बारे में किसी को कुछ पता ही नहीं और कोई उनके बारे में भी केयर भी नहीं करता, कोई ध्यान नहीं देता। On the other hand, there are some people who have lived only for a few years, yet the people bow to their greatness and remember them to immortality. दूसरे तरफ कुछ ऐसे लोग भी हैं जो केवल कुछ सालों के लिए ही जीवित रहे और लोग उनके सामने, उनकी महानता, उनकी ग्रेटनेस के सामने अपने सर को बाव करते, झुकाते हैं, क्योंकि वे लोग इमॉर्टल हैं, वे सारे अमर हैं, उनके कर्म अमर हैं। So it is apt to say we live in deeds and not in years. तो ये कहना बिल्कुल एप्ट यानी सुटेबल है, बिल्कुल सही है कि हम लोग अपने कर्मों में जीते हैं, वर्षों में नहीं। Everybody desires a long life, but what use it is if it is spent in idleness and trivial affairs of life? सभी लोग अपने जीवन को बहुत ही लंबा जीना चाहते हैं। डिज़ायर का मतलब है चाहत, लेकिन ऐसी जीवन का क्या फ़ायदा जो आइडलनेस यानी सुस्ती, लाच, आलस एंड ट्राइवियल अफेयर यानी बेकार की छोटी मोटी बातों में ही बीत जाए। Khudiram Bose sacrificed himself at the altar of motherland when he was only 19. So he possesses a brighter name than all the centenarians you will find in the world. यहाँ पे एग्जाम्पल हम देखते हैं खुदीराम बोस, उन्होंने अपने जीवन को सिर्फ 19 वर्ष तक ही जिया। 19 वर्ष होते होते उन्होंने अपनी लाइफ को इस मातृभूमि मदरलैंड के लिए सेक्रीफाइस कर दिया। लेकिन उनका नाम ऐसे लोग जो सेंटेनारियंस हैं, यानी कि जो 100 सालों से भी ज़्यादा जीवित रहे हैं, उनसे ज़्यादा नाम खुदीराम बोस का है। Bhagat Singh, Chandrashekhar Azad, Swami Vivekananda, Alexander the Great, Kennedy and Keats lived only for a short life, but they proved themselves to be the gems who continue to shine in the hearts and minds of the people decades after they have ceased to exist.
और यहाँ पे कुछ और भी नाम हमारे सामने हैं, जैसे कि Bhagat Singh, Chandrashekhar Azad, Swami Vivekananda, Alexander the Great, Kennedy और कीट्स। इन सभी लोगों, ये सारे एग्जाम्पल जितने हैं, ये सारे महान व्यक्तियों के नाम हैं जिन्होंने अपने लाइफ को बहुत ही कम जिया। इनकी ज़िंदगी बहुत ही छोटी थी, लेकिन उस छोटे समय में ही उन्होंने अपने आप को ऐसे प्रूव किया या साबित किया कि वो हमारे लिए जेम्स यानी रत्न के समान है। उन्होंने जब तक वो जीवित रहे, अपने पूरे दिल से, अपने दिमाग से, पूरी तरह से इस तरह से किया कि आज भी उनके जी, जब वो नहीं है इस दुनिया में, तब भी उनकी डिकेड का मतलब होता है दशक, दस वर्ष, उनके जाने के दस के बाद भी लोग उन्हें याद करते हैं। उन्हें याद करना आज तक भूले नहीं हैं। सीज का मतलब होता है स्टॉप, यानी एग्जिस्ट यानी होना। तो आज वो नहीं है, उनके हो, ना होने के बाद भी लोग उन्हें याद करते हैं।
A short life of grace and beauty is better than a lengthy life of no glorious deeds.
एक छोटा जीवन जो कि ग्रेस और ब्यूटी यानी सुंदरता और शालीनता से भरा हो, वह उस लाइफ से बेटर है जो लेंदी और नो ग्लोरियस डीड्स वाले हो। लेंदी यानी बहुत ही लंबा एंड ग्लोरियस यानी चमकदार, चमकदार कर्म, चमकदार या ग्लोरियस डीड उसे कहेंगे जो कि लोगों को पसंद आए, जो दूसरों के लिए जीवित रहे, वो डीड्स ग्लोरियस डीड है। तो ऐसे लोग जो कि बहुत ही लंबा समय जीते हैं लेकिन there is no glorious deed in their life, उनकी लाइफ किसी काम की नहीं है। Length of life does not make life worth living. Rather, it is the deeds which make life worth living and dying for. Length of life यानी जीवन की लंबाई जीवन को वर्थ लिविंग, जीने लायक नहीं बनाती, लेकिन क्या चीज़ है जिससे किसी की लाइफ जीने लायक या उनका मरना इस लायक होता है, तो वो है हमारे डीड्स, हमारे कर्म। हम जो करते हैं उस पर हमारा जीना या मरना डिपेंड करता है कि वो किसी के लिए कितना वैल्यू रखता है। It is better to burn brightly for a moment than to keep smoking all day long. एक पल के लिए जलना और चमक देना, ब्राइटली यानी बहुत ही चमक के साथ जलना, ये ज़्यादा अच्छा है
ना कि पूरे दिन सिर्फ जलते हुए उसमें से स्मोक यानी धुआं आए। अगर कोई वस्तु जल रहा है पूरे दिन के लिए लेकिन उसमें केवल धुआं ही धुआं हो और उससे कोई रोशनी नहीं मिलती हो, तो ऐसे चीज़ को जलाकर क्या फ़ायदा, हम उसे कहीं बाहर फेंक देते हैं। और अगर कैंडल जिसे हम थोड़ी देर के लिए भी जलाएं, उसमें ब्राइटनेस होता है जिसके कारण हमें चीज़ें दिखाई देती हैं, अंधेरे में भी विजिबिलिटी मिलती है, हम उसे ज़्यादा वैल्यू देते हैं। यही अर्थ है इस लाइन का। If you want to live in deeds, you have to be full of activity. अगर आप अपने जीवन को कर्म भरा बनाना चाहते हैं तो आपको हर वक्त कुछ ना कुछ करते रहना होगा। फुल ऑफ एक्टिविटी यानी हमेशा कुछ ना कुछ करते रहना। An active person achieves much more than his idle counterpart. एक एक्टिव पर्सन, एक स्फूर्तिदार व्यक्ति जो है वो अपने जैसे किसी और के, अगर कोई दूसरा है जो कि आइडल है, वो आलसी है, वो उससे कहीं ज़्यादा अचीव करता है। यानी जब हम एक्टिव होते हैं हमारा अचीवमेंट ज़्यादा होता है। An active student will get better grades in the examination than the one who keeps thinking to start preparing from the next day. वह बच्चा, वो स्टूडेंट जो एक्टिव है, वो ज़्यादा अच्छे ग्रेड्स लाता है अपने एग्ज़ाम में। किससे ज़्यादा? उन लोगों से, उन दूसरे स्टूडेंट से जो कि हमेशा सिर्फ सोचते रहते हैं कि हम कल से, नेक्स्ट डे से प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे, हम कल से पढ़ना शुरू करेंगे। उन लोगों से बेटर वो एक्टिव स्टूडेंट होता है क्योंकि उससे अच्छे ग्रेड्स भी मिलते हैं। और क्यों मिलते हैं? Because he is active. But activity is not meant to do some action at all times without any objective in the mind. अब यहाँ एक्टिविटी का मतलब कुछ लोग गलत भी ले सकते हैं। तो एक्टिव होना या एक्टिविटी करने का मतलब ये नहीं है कि हर वक्त हम कुछ ना कुछ करते रहें। उस एक्शन का या हमारे एक्टिविटी का एक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। ऑब्जेक्टिव यानी पर्पस, हम क्या करना चाहते हैं, लक्ष्य। तो जो भी स्टूडेंट हैं उनके दिमाग में एक लक्ष्य हो, एक ऑब्जेक्टिव हो कि हमें क्या करना है, फिर वो एक्टिव होंगे उस कार्य को करने के लिए, तभी वो एक्टिव स्टूडेंट कहलाएँगे। In fact your activity should be guided for some aim in life. जो मैंने अभी समझाया बिल्कुल वही कि असलियत तो ये है कि हमारे सारे एक्टिविटीज़ जो हैं गाइडेड होने चाहिए, यानी हमें पता होना चाहिए कि हमें उसे किस दिशा में ले जाना है और हमारे जीवन का एक एम, एक उद्देश्य ज़रूर होना चाहिए। For now your utmost aim is to pass the examination, so you should put in Your best efforts and achieve success. अब अभी आप सभी का अटमोस्ट एम यानी सबसे ज़रूरी, सबसे इम्पॉर्टेंट एम यानी लक्ष्य क्या है? वो है एग्ज़ाम को पास करना। तो हमारा सारा का सारा एफर्ट, हमारी मेहनत इस चीज़ के लिए होनी चाहिए, हमारे ऑब्जेक्टिव के लिए या एम के लिए जो है to exam exam to pass examination. और जब हम इस ऑब्जेक्टिव को दिमाग में रखकर आगे बढ़ेंगे तो ज़रूर हमें सक्सेस मिलेगा, हम सफल ज़रूर होंगे। The aim of passing the examinations lead to the larger aim in life. अभी एक छोटा सा एम पासिंग एग्जामिनेशन जो है यही आगे चल के हमारे जीवन में एक बड़ा लक्ष्य तैयार करता है। In days to come, you will start to think what to become in life. An astronaut, a scientist, an engineer, a doctor, a businessman, an industrialist, or whatever may be your ambition. तो अभी तो एक छोटा सा एम है कि हमें एग्ज़ाम पास करना है, लेकिन जब आप एक्टिव होते जाएंगे तो धीरे धीरे यही हमारे जीवन का लक्ष्य बन जाएगा कि आगे हमें क्या करना है। और आपके पास बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, आप क्या करना चाहते हैं। हो सकता है आप एस्ट्रोनॉट बनना चाहते हो, साइंटिस्ट बनना चाहें, इंजीनियर बनेंगे, डॉक्टर बनेंगे, कोई बिजनेसमैन या इंडस्ट्रियलिस्ट। इंडस्ट्रियलिस्ट का भी मतलब बिजनेसमैन ही होता है, जो अपनी इंडस्ट्री तैयार करे वो इंडस्ट्रियलिस्ट। और या इनके अलावा भी आप कुछ और बनना चाहते हो, आपका एम्बिशन, आप, आपका लक्ष्य कुछ और भी हो सकता है। Your studying now will help you achieve this larger aim in life. तो आपका जो ये बड़ा सा लक्ष्य है कि कुछ बनना है, ये कब मिलेगा? जब आप पूरी मेहनत के साथ स्टडी करेंगे, पढ़ाई करेंगे। तो पढ़ाई करने से ही ये पढ़ाई, ये स्टडिंग जो है, ये हमें जीवन में अपने बड़े एम को पाने के लिए मदद करता है। Always remember that an educated businessman can do better than an illiterate one. ये हमेशा याद रखिएगा कि एक एडुकेटेड बिजनेसमैन, एक पढ़ा लिखा व्यापारी जो है वो एक इलिटरेट यानी एक अनपढ़ बिजनेसमैन या व्यक्ति से ज़्यादा आगे बढ़ सकता है। In the same way, an educated carpenter can do better than an illiterate one. इसी तरह एक एडुकेटेड कारपेंटर, कारपेंटर जो बढ़ई होता है, वो भी अगर पढ़ा लिखा हो तो अनपढ़ कारपेंटर से तो बेटर ही होगा, उससे अच्छा ही काम करेगा।
This holds true of all professions. और ये सिर्फ एक बिजनेसमैन होने या कारपेंटर होने की बात नहीं है। किसी भी प्रोफेशन यानी किसी भी पेशे या व्यवसाय में यही सच है। जो पढ़े लिखे होते हैं वो हमेशा दूसरों से आगे रहते हैं। When you set in motion towards your aim, you may find some difficulties or hardships. जब आप अपने एम यानी लक्ष्य की ओर बिल्कुल स्टार्ट हो जाते हैं, सेट इन यानी स्टार्ट करना, तो आपको रास्ते में बहुत सारी डिफ़िकल्टीज और हार्डशिप्स यानी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। There may be some obstacles which you will have to cross. बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स यानी रुकावटों को आपको क्रॉस करना, पार करते जाना होगा। If you surrender before an obstacle, it will become impossible to cross it. अगर आप किसी भी ऑब्स्टिकल यानी रुकावट के सामने खुद को सरेंडर कर देते हैं, सरेंडर यानी सर झुकाना, हार मान लेते हैं, तो वो काम करना इम्पॉसिबल हो जाएगा, उसे आप कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। So you have to think positively and work to overcome the obstacle. इसलिए आपको बिल्कुल पॉजिटिवली पूरे अच्छी तरह से आगे बढ़ते रहना है और उस ऑब्स्टिकल को ओवरकम करना है, यानी उसे पार करना है। No difficulty or hardship or obstacle is too great to be overcome. ऐसी कोई भी डिफ़िकल्टी, हार्डशिप, ऑब्स्टिकल, कठिनाई कुछ भी नहीं है, कोई ऐसी रुकावट ही नहीं बनी है दुनिया में जो आपको रोक सके, जिसे ओवरकम करना, जिसे पार करना पॉसिबल ना हो। सारी चीज़ें मुश्किल ज़रूर होती हैं लेकिन इम्पॉसिबल नहीं, तो हमें बस लगातार लगे रहना है। You must have some ideals in life. आपकी लाइफ में कोई आइडियल ज़रूर होगा। आइडियल यानी आदर्श, जिसे देखकर आप उनके जैसा बनना चाहते हो। An ideal makes our life purposeful. हमारे आइडियल, हमारे आदर्श जो हैं वो हमारी लाइफ को, हमारे जीवन को पर्पसफुल बनाते हैं। पर्पसफुल यानी जिनके लाइफ में एम हो। Gandhi ji lived his life in search of truth. तो ये हमारे एक एग्जाम्पल हैं, गांधी जी को भी हम अपना आइडियल बना सकते हैं। Gandhi ji lived his life in search of truth. Gandhi ji ने अपने पूरे जीवन को ट्रुथ यानी सच्चाई की खोज में बिता दिया। Truth was his ideal. Gandhi ji का आइडियल कौन था? ट्रुथ, सच्चाई।
In the search of truth he accomplished the greatest task that the most modern, well-equipped armies would have found difficult to achieve. उन्होंने इसी सच्चाई को लेकर इतने बड़े बड़े काम को पूरा किया। ग्रेटेस्ट टास्क, सबसे बड़े महान कार्य को भी अकम्प्लिश यानी पूरा करना, पूरा किया, जिसे दूसरे modern well well equipped armies यानी ऐसी आर्मी, ऐसी फौज जिसके पास सारे के सारे हथियार हों, सारे वेपन्स हों, ऐसे आर्मी भी जिस चीज़ को नहीं कर पाए वो महात्मा गांधी ने कर दिखाया, क्योंकि उनके पास उनका आइडियल था, वो था truth. You can choose from a long list of ideals which may suit you well. तो बहुत सारी लंबी लिस्ट है, आप उनमें से किसी भी चीज़ को या किसी भी पर्सन को अपना आइडियल बना सकते हैं जो आपको सूट करे, जो आपको पसंद हो। It may be honest, perseverance, perfection, sanctity of character, health, mercy और सर्विस टू ह्यूमैनिटी। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं जिसे आप अपने जीवन का आइडियल, अपना आदर्श बना सकते हैं। वो क्या हो सकते हैं? टू बी ऑनेस्ट, ईमानदार होना। परसिवेरेंस, परसिवेरेंस का मतलब होता है दृढ़ता, जो कभी किसी चीज़ से हार ना माने और लगातार चलता रहे। आप उस परसिवेरेंस को भी अपनी आइडियल बना सकते हैं। परफेक्शन, परफेक्शन का मतलब होता है बिल्कुल बिना किसी त्रुटि के, यानी गलतियां ना करना। सैंक्टिटी, सैंक्टिटी ऑफ कैरेक्टर का मतलब होता है पवित्रता। हेल्थ, हेल्थ यानी स्वास्थ्य, स्वस्थ रहना, आप इसे भी अपना एक आइडियल बना सकते हैं। मर्सी, दूसरों के लिए दया भाव रखना। सर्विस टू ह्यूमैनिटी यानी इंसानियत के लिए कार्य करना। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, आप ऐसा कुछ कर सकते हैं। When you march towards your aim in life, you may fail at times. जब आप अपने किसी एम को लेकर जीवन की ओर चलते हैं तो हो सकता है कि आप उसमें कई बार फेल हों, कई बार हार जाएं। Failures must not discourage you. पर याद रखिएगा, फेलियर आपको डिस्करेज ना कर सके, वो आपको ऐसा ना हो कि रोक दे। Failures are a part of your life. Failure तो हमारे जीवन का एक हिस्सा है।
Life cannot become meaningful and purposeful without failures. Failures यानी हार के बिना तो जीवन मीनिंगफुल यानी जिसका मतलब हो पर्पसफुल यानी जिसका कोई पर्पस हो, कोई विशेष लक्ष्य हो, ऐसा कुछ ना हो, ऐसा तो कोई जीवन ही नहीं होता। A person who has not failed in life even once cannot hope to become great. जो व्यक्ति अपने जीवन में कभी हारा ना हो, वो तो कभी महान होने के बारे सोच भी नहीं सकता। Gandhi ji failed to become a good barrister. Gandhi ji barrister यानी एडवोकेट, वकील बनना चाहते थे, लेकिन वो फेल हो गए। Abraham Lincoln faced defeat in his first election. Abraham Lincoln ने अपने पहले चुनाव में ही वो हार गए थे। Lata Mangeshkar was not selected as a singer at her first trials. Lata Mangeshkar, जिनका नाम हम जानते हैं सबसे बड़े सिंगर्स में, वो भी अपने सिंगिंग ट्रायल्स में फेल हो गई थी। There are many more people whom we can quote. हम और भी बहुत सारे लोगों का नाम यहाँ पे कोट कर सकते हैं, बता सकते हैं। But look at these people, लेकिन इन लोगों के नामों में या इन लोगों के बारे में सोचिए, देखिए। They are the people who have carved out their names in their respective fields in golden letters. ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने जीवन में इतना नाम कमाया कि उनके नाम इस अपने अपने फील्ड में गोल्डन लेटर्स, स्वर्ण अक्षरों में खोद कर लिखा गया है। The world beckons their work and contributions. पूरी दुनिया इनके कर्म को सलाम करती है, उनको बार बार, ऐसे लोगों को हम बार बार याद करते हैं। बेकन का मतलब होता है इशारे से बुलाना, लेकिन यहाँ पे बेकन का मतलब है याद करना। So whatever the number of years you may live, make it worthwhile. इस पूरे स्टोरी से हमें यही सीख मिलती है कि हमें अपने जीवन को लंबा नहीं, मीनिंगफुल बनाना है। हम अपने जीवन में कितना एक्टिव रहते हैं उस पर डिपेंड करता है कि हम कितने सक्सेसफुल होंगे। और अगर हम अच्छे चीज़ों को अपना आइडियल बनाते हैं तो हम ग्रेटनेस की ओर बढ़ते हैं, और बिना फेलियर कभी कोई ग्रेट बन ही नहीं सकता। So with all this, I hope you will think about it and try to do good deeds in your life so that you, your life can be meaningful and purposeful. Thank you.